Hello everyone, Welcome to MPPST Study Channel आज के इस वीडियो में हम देखेंगे भारते सम्मिदान के प्रमुख तीन अंग जो की सब्येक जम्स के लिए बहुत ही इंपोर्टेंट है भारत में चैनिस सरकार की सरजना को समझना बहुत ही आवश्चक है इससे देश के लिए सरकार की भूमिका का पता चलता है और साथ ही इस बात को समझने में भी आसानी होती है कि क्या सरकार सही रूप से अपना कार कर रही है तो दिखते हैं आगे भारते सम्मिदान के प्रमुख तीन अंग यहां पर हम कैंदर सरकार और राज्य सरकार दोनों सरकारों के बारे में समझेंगे 1947 के बाद जब सम्मिदान बनाने की बाद सामने आई तो यहां पर संसलिय ब्यवस्था अपनाई गई सम्मिदान के तीन अंग बनाए गए इन तीनों अंगों के कुछ अपने अपने कार्य और पावर भी दिये गए जिन में से पहला है हमारा लेजिस लेचर जिसको हम विधाईका बोलते हैं विधाईका का काम होता है विधेयक बनाना मतलब legislature का काम होता है देश बासियों के हिद के लिए कानून बनाना होता है सरकार की इस भाग का काम देश बासियों के हिद के लिए कानून बनाना या कानून में बदलाव करना तथा पुराने कानून को हटाने का अधिकार है सेकेंड है एकजी क्योटिब Executive मतलब कारेपाली का कारे होता है संसद में बने कानूनों को पास करना तिथा एक्स्क्यूच करना होता है और जो थर्ड है अपना वो है जूडी सरी, जूडी सरी मतलब न्यायपाली का, न्यायपाली का कारे होता है, न्यायपाली का का काम एग्जिक्यूटिव और लेजिसलेटर के भी सम्मंद स्थापित करना होता है, इस कारे के साथ जूडी सरी जनसाधरन सम्मंदित अन्य समस्य नियाव का भी हल निकालती है जोडीय शरी मतलब नयाय-पाली का यदि लोग को लागु करने में दिक्कता आती है तो इसे सॉल्व करने का कारिव या फिर सजा देने का काम जियोडीय का होता है आंगे देखते हैं यहां पर हम फर्स्ट हम बिधाईका की बात करते हैं बिधाईका जो कानूर बनाने का काम करती है जैसे कि आपको पता होगा हमारे यहां दो इस्तर पर सरकार बनाया जाता है एक केंदर इस्तर पर और दूसरा राजिस्तर पर केंद्र स्थर पर बिधाई का में कौन-कौन से होते हैं और राज स्थर में बिधाई का में कौन-कौन से होते हैं चलिए इस पास हम समझ लेते हैं जब केंद्र की बिसरे में बिधियक बनाने की बात आती है जब कैंदर की विसाय में पिधियक बनाने की बात आती है मतलब जब कैंदर की विसाय में कानून बनाने की बात आती है तो कैंदर कैंदर सरकार बनाती है और जब राज्य की विसाय में कानून बनाने की बात आती है तो कैंदर तो राज्य सरकार बनाती है मतलब राज्य का अधिकार होता है राज्य की विशे में कानून बनाना यहाँ पर कैंडरेस्टर पर कानून बनाने के लिए जो बेवस्ता अपनाई गई है उसे सांसाथ कहते हैं कैंडरेस्टर पर जो बेवस्ता अपनाई गई है उसे सांसाथ कहते हैं और राज इस्तर पर जो विवस्ता अपनाई गई है उसे बिधान मंडल कहते हैं यहाँ पर अगर हम कहने की बात करें तो कानून बनाने के लिए सांसत के दो सदर मतलब दो हाउस होते हैं एक लोयर हाउस मतलब लोक सबा बोलते हैं और दूसरा अपर हाउस यहनी की राज्य सबा जब राज इस्तर की बात करते हैं तो बिधान मंडल की दो इस्तर होते हैं पहला बिधान सबा और दूसरा बिधान परिशत बिधान सबा जो होता है वो सभी राज्यों के लिए आवस्यक होता है लेकिन अगर बिधान परिशत की बात करें तो बिधान परिशत कोई जरूरी नहीं है कि सारे राज्यों में आवस्यक हो वो डिपेंड करता है राज पे अगर चाहे तो बिधान परिशत को एकसेप्ट कर सकता है और राज बिधान परिशत नहीं चाहता है तो बिधान परिशत नहीं ले सकता है अभी टोटल साथ राजियों के पास बिधान परिशत है second बात कर लेते हैं कारपालिका के बारे में कारपालिका में भी केंदरिस्तर पे और राजिस्तर पे सरकारे होती है तो केंदरिस्तर पर जो कारपालिका का सबसे प्रमुक होता है वो राष्टपती होते हैं और second उप राष्टपती, third प्रधान मंत्री राश्टपती जो होते हैं वो पूरे देश के हैड माने जाते हैं और प्रधान मंत्री भी पूरे देश के हैड माने जाते हैं राश्टपती को बहुत सारी पावर दी गई हैं बट उन पावर का जो यूज होता है वो प्रधान मंत्री करते हैं इसलिए इनको बास्तविक हैड माना जाता है और राजिस्तर पर जो कारपाली का होती है उनके जो प्रमुक होते हैं वो राज्यपाल होते है राजिस्तर पर जो कारपाली का होती है उनके प्रमुक राज्यपाल होते है और राश्टपती की तरह ही राज्यपाल को पूरे देश का हैड माना जाता है और जो प्रमुक होते हैं और जो प्रमुक हैड होते हैं वो मुख्य मंत्री होते हैं ठीक बैसे ही मंत्री परिसद और चौते इस्तान पे आता है मंत्री मंडल, मंत्री परिसद मंत्री मंडल का जो प्रमुक होते हैं वो प्रधान मंत्री होते हैं सुभधा के लिए मंत्री मंडल को भी तीन पार्ट में बाट दिया गया है कैबिनेट मंदल के प्रतेक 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 मंद काणून व्यवस्था को सही रूप से चलाने के लिए तथा कानून के अनुसार में चलने वाले लोगों को दंडित करने का काम जो होता है वो न्याय पालिका का होता है भारत की न्याय पालिका स्वतंत्र तथा एकी करत है भारत की न्याय पालिका स्वतंत्र तथा एकी करत है भारत की न्याय पालिका का जो अपर लेवल है जो सीर्स है वो सुप्रीम कोट है जिसका प्रधान चीफ जस्टिस होता है सुप्रीम कोट का प्रधान चीफ जस्टिस होता है और निचल अंत्रप्रदेश के आरावली में देश का 25 हाई कोट बनने जा रहा है अंत्रप्रदेश के आरावली में इस तरीके से कुल जो हाई कोट को मिलाए जाए तो 25 हाई कोट हो जाएंगे आज की वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं अंगले वीडियो में ओके फ्रेंड्स